ओली, स्कींग कैपिटल ओफ इंडिया, जो की फेमस है अपने स्कींग रिजोर्ट, ओली लेक, स्नो कवर माउंटेन और केबल कार के लिए, ओली उत्राखंड के गड़वाल रीजन में पढ़ता है। 9000 फीट की उचाई परस्तीती एक खुबसूरत सा हिल स्टेशन, स्नो लवर में काफी पॉपलर है। इस वीडियो में मैं आपको ओली इन विंटर के बारे में कम्पलीट इंफर्मेशन दूँगा, कि ओली कब जाए, कैसे जाए, कितना खरचाएगा ओली घूमने का, होटल एंड फूड एक्स्पेंस। सो ये वीडियो ऐसा गाइड काम करेगी जब भी आप ओली का ट्रिप प्लान करोगे। सो वीडियो को पूरा जरूर देखेगा और चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस जरूर करें। जिससे की ट्रेवल फॉर ओल की सभी इंफॉर्मेटिव वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। विंटर में बेस टाइम टू विजिट की बात करें तो जैन्वरी टू मार्च बेस टाइम रहता है ओली में स्नो देखने का और स्नो एक्टिविटीज इंजॉय करने का। विंटर सिजन में आपको स्कींग इवेंट्स टूर्नामेंट भी ओली में देखने को मिल जाएंगे। ओली आने के लिए आपको पहले जोशीमट पहुचना होता है। जोशीमट से ओली की दूरी 6 किलोमेटर है। जोशीमट आप बाई ट्रेन, बाई एर, बाई बस और सैल वीकल से पहुच सकते हैं। बाई ट्रेन से आप आना चाहें तो नीरस रेलवे स्टेशन, देरादून, हरीदवार और रिशीकेश का पढ़ता है। सो आपकी सिटी से जहां की डाइरेक्ट ट्रेन मिल जाए, वहां से आप आ सकते हैं। होटल की बात करें तो जोशीमट से नीरस्ट एरपोर्ट, देरादून का जोली गरांट एरपोर्ट पढ़ता है। जहां तक आप फ्लाइट से आ सकते हैं। और आगे का सफर बस या टेक्सी से तैक कर सकते हैं। बाई सैल विकल से भी आप जोशीमट आ सकते हैं। जोशीमट वेल कनेक्टिड है रोड से। देली से जोशीमट की दूरी 512 किलोमेटर और चंदिगड से जोशीमट 458 किलोमेटर की दूरी पर पड़ता है। होटल की बात करें तो होटल आप जोशीमट में ले सकते हैं। जो की आपको 1500 से 2000 की रेंज में एविलेवल हो जाएगा। आप ओफलाइन या ओनलाइन दोनों तरह से होटल ले सकते हैं। ओली में आपको GMVN के गेस्ट हाउस भी मिल जाएंगे पर वो काफी कोसली रहते हैं। जिसका फेर 6000 से 8000 पे पर रूम तक रहता है। जोशीमट से ओली आप रोफवे, बायकार और टोली से पहुंच सकते हैं। रोफवे से आप ओली आना चाते हैं तो सबसे पहले आप जोशीमट पहुंच कर रोफवे का टिकट ले लें। रोफवे का टिकट प्राइज आने जाने का 1000 पे पर परसन रहता है। रोफवे की टिकट के लिए आप जितनी जल्दी जुबार टिकट काउंटर पर पहुंच जाएं उतना अच्छा है। लाइक आप 7-8 बजे टिकट काउंटर पर पहुंच जाएं। क्योंकि जैन टु मार्च पीक सीजन रहता है, सो अगर ज़्यादा टूरिस आ जाएं तो सभी टिकट सोल्ड आउट हो जाते हैं। और बुकिंग क्लोज हो जाती है। सो इस बात का ध्यान रखें। सेकेंडली आप टेक्सी से ओली स्की रिजोर्ट केबल कार पॉइंट तक पहुंच सकते हैं। और आगे मेन स्नो पॉइंट तक केबल कार से 500 पेमे आना जाना कर सकते हैं। सो फर्सली आप रोवे का ट्राइ करें। अदरवाईज आप टेक्सी से केबल कार तक पहुंच जाएं और आगे का सफर केबल कार से तैग करें और चार बजे तक आपको ओली से वापिस आ जाना होता है अगर आपका वहाँ पर स्टेड नहीं है तो सो ओली पहुंच कर आप स्कीइंग रिजोर्ट एक्स्प्लोर कर सकते हैं और आप स्कीइंग और स्नोबोर्डिंग एक्टिविटीज कर सकते हैं और स्कींग रिजोर्ट से ओली लेक तक का ट्रैक कर सकते हैं जो कि एक आर्टिफिशल लेक है और विंटर में ये लेक पूरी तरह जमी होती है और आप ब्यूटिफुल स्नो माउंटेन देख सकते हैं सो स्कींग और स्नो बोर्डिंग के चार्जिस की बात करें तो 1500 से 3000 पे तक आपके स्कींग और स्नो बोर्डिंग के चार्जिस लग सकते हैं अगर आप बेसिक स्कींग या स्नो बोर्डिंग सीखना चाते हैं तो 500 पे आपके अलग से चार्जिस लगते हैं और आप Certified Sking Course भी ओली में कर सकते हैं जिसका duration साथ से चोदा दिन तक का रहता है। सो साथ से चोदा दिन आपको ओली में रहना होता है। और इसके charges बीस हजार से शुरूँ के पचास हजार पे तक रहते हैं। जिसमें रहना include रहता है। फूट की बात करने तो ओली में आपको कुछ food points मिल जाएंगे। आपको ओली में उपर 40 उर्पे की मिलेगी। बाकी जोशिमट में food आपको normal rates पर मिल जाएगा। जोशिमट से बदरिनाथ की दूरी 45 किलोमिटर है। बदरिनाथ और माने विलेज की वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी। उसे भी आप देख सकते हैं। तो ओली दो दिन घूमने का बजट आपका कुछ इस तरह रहेगा। तो अगर आप दो लोग आ रहे हैं और 1500 रपे का होटल ले रहे हैं तो दो दिन का होटल का खर्चा 3000 पे। पर परसन पोस्ट आपकी होटल की रहेगी 1500 रपे पर परसन। फूड का 2000 पे पर परसन। और साइट सिंग का 2000 पे पर परसन। सो इस तरह से आप 4500 से 5000 रपे में ओली एक्स्प्लोर कर सकते हैं। इसमें आप अपनी सिटी से आने जाने का खर्चा एड़ करकर अपना ओली का ट्रिप प्लैन कर सकते हैं। सो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में।